तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Disha agriculture academy. प्यारे बच्चों, आज आपका जो पेपर था वो BASIC AGRICULTURE का था। I hope आपका पेपर अच्छा हुआ होगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को यहाँ पे सही करके आए होंगे, क्योंकि Disha Agriculture Academy पर जो क्लास दी गई थी आप देख सकते होंगे, आप मिला लो, आप देख भी सकते हो कि जैसा पढ़ाया जाता है Disha Agriculture Academy में सीधा पेपर में छपने वाले क्वेश्चंस आपको करवाए जाते हैं और परीक्षा में प्रश्न हूबहू पूछ लिए जाते हैं जैसे कि तैसे। तो खैर उसकी सटीक आंसर की थोड़ा लेट ला पाया हूँ आज। अभी आप इस आंसर की को मिला लो, इसके बाद जो है इंट्रोडक्टिव बायोलॉजी क्लास आएगी, ठीक है ना। इंट्रोडक्टिव बायोलॉजी क्लास भी आपकी आएगी। तो देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चंस आज पूछे गए थे। पहला प्रश्न था कि गाजर का खाया जाने वाला भाग है, तो गाजर का खाया जाने वाला भाग गाइस क्या है? रूट। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न था, आपसे पूछ दिया गया था। सही उत्तर हो जाएगा root. Question number next, climatic fruit is mango, grape, jamun, लीची। ऐसे फल जिनको हम तोड़ करके, जिनको हम फल वृक्षों से तोड़ करके और आसानी से उसे हम पका सकें, उसको बोलते हैं क्लाइमेटिक फ्रूट। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा मैंगो, लेकिन ग्रेप में नहीं है, जामुन नहीं है, लीची भी नहीं है। सही उत्तर हो जाएगा option number A. Question number तीन, देखो भाई आंसर की हम फटाफट के अंदाज में इसे सॉल्व करेंगे तो आप लोग देख लेना। आम का व्यावसायिक प्रसारण होता है, बोले तो mango is commercially propagated by, mango जो है कॉमर्शियली प्रोपागेटेड होता किसके द्वारा? तो विनियर ग्राफ्टिंग जो बच्चा करके आया जिसका ये पेपर है उसका आंसर यहाँ पे सही है। राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में। सो गाइस क्वेश्चन नंबर चार, which of the following is not a method of budding. कौन सा मेथड ऐसा है जिसमें बडिंग नहीं की जाती है? T budding, ring budding, patch budding, air layering. तो सभी को जानना है पीछे बडिंग है, बडिंग है, बडिंग, ये तीनों विधियां उपयोग में लाई जाती हैं। तो कौन सी विधि उपयोग में नहीं लाई जाती है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number D. Question number next, horticulture शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो हॉर्टिकल्चर मीन्स कल्चर लगा इसलिए शब्द हो जाएगा लैटिन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। नेक्स्ट, टिक्का रोग किससे संबंधित है? Tikka disease is related to मूंगफली, गन्ना, मक्का या फिर धान से। प्यारे बच्चों किससे संबंधित है? ग्राउंड नट यानी मूंगफली से संबंधित है टिक्का। नेक्स्ट, और टिक्का रोग सर्कोस्पोरा परसोनेटा और सर्कोस्पोरा एरेचिडिकोला नामक कवक के द्वारा होता है। ठीक है, काफी अच्छा प्रश्न था ये, सीधा पूछ लिया उन्होंने।
भारतीय पादप रोग विज्ञान के जनक यानी father of Indian plant pathology के कौन है? ईजे बटलर। तो ठीक है ना, ईजे बटलर जो हैं ये भारतीय पादप रोग विज्ञान के जनक माने जाते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। Next, Irish famine, Irish famine जो है किस वर्ष दर्ज किया गया था? मतलब ये पछेती झुलसा बीमारी से संबंधित था। किससे संबंधित था? पछेती झुलसा से संबंधित था। क्रॉप का नाम था आलू और 1845 का सही उत्तर माना जाएगा। तो ये जो भी बच्चे बी ऑप्शन को टिक करके उनका आपत्ति उत्तर सही है। नेक्स्ट, ये काफ़ी अच्छा प्रश्न था कि बंगाल फैमिन दर्ज किया गया था। जो बंगाल में बंगाल में बीमारी आई थी तो धान के बारे में आई थी। धान का रोग कौन था? Brown leaf spot of rice, brown leaf spot of rice था जो नीचे ये दिया रहा, यही बीमारी थी जिसके कारण क्या था, बंगाल में अकाल पड़ गया था। कब पड़ा था? 1943 में। अर्थात बी इस प्रश्न का राइट उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ मूव करेंगे। सभी लोग यार वीडियो को शेयर कर दो, क्लास को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो। धान में ब्राउन लीफ स्पॉट रोग का कारण यह बीमारी बच्चों कवक के द्वारा होती थी, यानी फंगाई। यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी फंगस। नेक्स्ट, धान की खैरा रोग का कारण है जिंक तत्व की कमी से यह बीमारी होती है। तो धान की खैरा बीमारी है बच्चों, ये जिंक की कमी से होती है, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न था और आज आपके एग्जाम में पूछ लिया गया। लूज स्मट ऑफ व्हीट, गेहूं का जो लूज स्मट व्हीट है ये कैसा है? तो इंटरनली सीड बॉर्न है बच्चों। कैसा? इंटरनली सीड बॉर्न है, यानी option B will be right उत्तर होगा। राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में, यानी लूज स्मट ऑफ व्हीट यह इंटरनली सीड बॉर्न बीमारी होती है। कैसी बीमारी गाइस? इंटरनली सीड बॉर्न बीमारी है, मानी जाती है। ये काफी अच्छा प्रश्न था तो आपसे पूछा गया। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज किसने की थी guys? Who discovered electron microscope? नालवारस का। ये काफी अच्छा प्रश्न था, जिसने किया सही किया है, ठीक है। चलो, रोग फैलाने वाला कारक है, मतलब डिजीज कॉजिंग एजेंट is, ऐसे कारक जो रोग को फैलाते हैं तो क्या बोलते हैं? पैथोजन बोलते हैं उसको, ठीक है। Next, abnormal condition of plant is called, पौधे की असामान्य स्थिति क्या कहलाती क्या इस रोगजनक पौधा बोल सकते हैं उसको, डिजीज बोल सकते हैं, एनवायरनमेंट डिजीज बोला जाएगा आई थिंक यहाँ पे उसको। नेक्स्ट, या फिर ये सभी बोला जाएगा गाइस, सबके सब डी ऑप्शन राइट है, डी, ठीक है। नेक्स्ट, हरित क्रांति संबंधित है, जो ग्रीन रेवोल्यूशन है वो किस किस संबंधित है भाई? यह संबंधित है गेहूं से, जबकि होती क्या है, गेहूं धान दोनों से होती है, लेकिन ऑप्शन ऐसे दिए गए इसलिए गेहूं सही हो जाएगा यहाँ पे। Next, father of green revolution in India, कई बार पढ़ाया हुआ प्रश्न है, एक बार नहीं हजार बार पढ़ाया हुआ प्रश्न है ये कि भारत में हरित क्रांति के पिता कौन है, तो ये है भाई कौन है, एम एस स्वामीनाथन। जो बच्चा एम एस स्वामीनाथन तो करके आया उनका यहाँ पर उत्तर सही है। नेक्स्ट, गेहूं की प्रोटीन है ग्लूटेन, गेहूं की प्रोटीन है ग्लूटेन। नेक्स्ट, मैंने हमेशा कहा कि मोजेक रोग किसके द्वारा होता है, आंसर आप वायरस को टिक कर दो, सही उत्तर है, ठीक है ना। नेक्स्ट, हरी खाद फसल है जो ग्रीन मैन्योरिंग क्रॉप है कौन सी है, ढैंचा। बात की जाए भारत में हरी खाद की प्रमुख फसल तो सनई है, ऊसर भूमि या उत्तर प्रदेश के लिए ढैंचा। नेक्स्ट, रबी मौसम की फसल है, रबी सीजन क्रॉप is arhar, gram, paddy, cotton. Right उत्तर जाएगा ग्राम यानी चना, ये बिल्कुल सही उत्तर है चना। Next, which of the following crop is oil seed, कौन सी क्रॉप ऑयल सीड है, तो प्यारे बच्चों ये सभी ऑयल सीड क्रॉप होती है, यानी डी ऑप्शन से यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा होती है कितने परसेंट होती है, तो यूरिया नाइट्रोजन की मात्रा 46% होती है। काफी अच्छा प्रश्न था, आया परीक्षा में, अच्छी बात है। नेक्स्ट, सर्वाधिक चावल उत्पादन करने वाला प्रदेश वेस्ट बंगाल, ये भी अच्छा आंसर है, जिसने भी किया है सही उत्तर किया है। Short duration crop grown between two main crops is known as companion crop, intercrop, cash crop, relay crop. I think cash crop, ये काफी अच्छा प्रश्न था। नेक्स्ट, सिंचाई जल के साथ अगर शाकनाशी का प्रयोग करते हैं, मतलब हर्बिसाइड के साथ में आप, तो हर्बिगेशन बोल दो, काफी अच्छा प्रश्न था ये, बी ऑप्शन राइट हुआ। नेक्स्ट, फ्लैरिस माइनर का संबंध किससे, गेहूं से संबंधित है, फ्लैरिस माइनर गेहूं से। कार्बनिक उर्वरक का एग्जाम्पल क्या है, तो यूरिया कार्बनिक उर्वरक है, ये सब नहीं होते हैं, ठीक है, यूरिया के लिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट है। दलहनी फसल है, उपरोक्त तो सभी दलहनी फसलें हैं ये, ब्लैक ग्राम, ग्रीन ग्राम और रेड ग्राम, ये सब दलहनी फसल होती हैं। डे नेचुरल प्लांट is मक्का जो है डे नेचुरल प्लांट होता है, बाकी नहीं है, ठीक है। चलो जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दो, फटाफट के अंदाज में आंसर की को कवर कर रहे हैं, जल्दी जल्दी प्रश्नों को टिक कर रहे हैं, सभी लोग वीडियो को शेयर कर दो और सभी लोग लाइक कर दो, नए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अभी इंट्रोडक्टिव बायोलॉजी क्लास मिलेगी 10 बजे के आसपास।
गोबर की खाद में पाया जाता है, एफ बाई एम कंटेंट्स में क्या होता है, ये सब कुछ होता है। मतलब नाइट्रोजन इतनी है, फास्फोरस इतना, पोटास इतना, ये सारा आंसर सही है, डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान स्थित है, कहाँ पे स्थित है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है, हैदराबाद होना चाहिए, बट देख लेना एक बार सही से, या कटक होना चाहिए, इसी में तुम्हें कोई एक सही है, कंफ्यूज में हो तो देख लेना भाई, ठीक है, बिल्कुल। Removal of unwanted plants, roguing, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा रॉगिंग। अनवांटेड प्लांट को रिमूव करना क्या कहलाता है? रॉगिंग। नेक्स्ट, मृदा के अध्ययन को क्या कहते हैं guys? Study of soil is called pedology. मृदा का अध्ययन कहलाता है पेडोलॉजी। नेक्स्ट, धान के खेत से कौन सी गैस निकलती है? C H four. Which gas is release from paddy field? C H four. मृदा के मुख्य अवयव माने जाते हैं कितने हैं भाई? चार हैं, ठीक है ना। वायु हो जाता है और जल हो जाएगा, कार्बनिक पदार्थ हो जाएगा और मिनरल मैटर, ये सारे चार तत्व पाए जाते हैं। पच्चीस पच्चीस है ये, कार्बनिक पदार्थ पैंतालीस परसेंट और ऑर्गेनिक जैविक पदार्थ पाँच परसेंट, ठीक है ना। काफ़ी अच्छे प्रश्न थे ये, अच्छे प्रश्न, सिंपल पेपर आया है भाई आपका। मृदा की भौतिक अवस्था बोले तो physical condition of soil is known as soil tilth. Next, arrangement of soil particle is known as soil structure. Next, मृदा में कार्बनिक पदार्थ की मात्रा कितने परसेंट पाई जाती है? 45%। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न था, ठीक है। नेक्स्ट, पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं भाई? नाइट्रेट के रूप में लेते हैं, ये भी बात सही है। Next, pH of saline soil is आठ, यहाँ पे उत्तर सही है, ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट, डीएपी में नाइट्रोजन प्रतिशत होता है, डीएपी में क्या होता है भाई? कई बार पढ़ाया वो फटाफट में डिस्कस करेंगे। अट्ठारह परसेंट होता है एन और फोर्टी सिक्स परसेंट होता है पी टू फाइव, ये होता है किसमें? डीएपी में। नेक्स्ट, राइजोबियम एक है बैक्टीरिया यानी जीवाणु। नेक्स्ट, क्ले का आकार होता है less than point double zero two millimetre से कम। नेक्स्ट, कंपोस्ट का कौन सा एक भाग नहीं है गाइज? तो यूरिया कंपोस्ट का भाग नहीं है, बाकी ये तीनों भाग होते हैं, ठीक है। चलो फोर्टी सिक्स की तरफ बढ़ेंगे। सब्जियों के अध्ययन क्या बोलते हैं? ओलेरीकल्चर जो करके आया उसका उत्तर यहाँ पे सही है। और विटामिन सी का एक अच्छा स्रोत है आंवला, यहाँ पे उत्तर सही हो जाएगा आंवला। नेक्स्ट, फल एवं सब्जियां अच्छा स्रोत होती है विटामिन एंड मिनरल का, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। नेक्स्ट, आम में फल का प्रकार क्या है? ड्रोप, कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है ड्रोप। नेक्स्ट, केला का खाया जाने वाला भाग क्या है? मेसोकार्प। सही उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में। Next, family of guava is Myrtaceae, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट है। Next, yellow colour of papaya caricaxanthin. Next, C I S H Lucknow, ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न था। नेक्स्ट, <coughs> भारत का राष्ट्रीय फल आम, ये भी अच्छा प्रश्न है। Next, which of the following is a temperate fruit? Apple. Next, high density planting method of orchard is hexagonal system, ये काफ़ी अच्छा तरीका था। आलू का वनस्पति नाम Solanum tuberosum, option number B यहाँ पे सही है। Next, red colour of tomato is due to lycopene, option number A यहाँ पे सही है। 59, Kufri Badshah is a variety of, आलू की वैरायटी होती है पोटैटो की। और आज जो आपसे प्रश्न पूछे गए उनका लास्ट क्वेश्चन, एक बीजपत्रीय फल है A B C D. A का मतलब एप्पल नहीं तो फिर है क्या? पाइन एप्पल है। आता है बी फॉर बनाना, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सी से कोकोनट, डी से डेट पाम। तो ये थे 60 क्वेश्चंस। आई होप आपको आंसर की बिल्कुल सटीक और शानदार मिलेगी। तो सभी लोग यार इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना और शेयर कर देना। नए फ्रेंड चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं इंट्रोडक्टिव बायोलॉजी क्लास में यार, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।